तो हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका फिर से आप ही के चैनल में। पिछले वीडियो में मैंने आपसे कह दिया था कि एस्ट्रोलॉजी में, एस्ट्रोनॉमी में हमारा टॉपिक सारा जो है ख़त्म हो गया था। ब्रह्मांड के बारे में हम लोगों ने सारी जानकारी ले ली थी। जियोग्राफिक्स में अब आगे बढ़ते हुए मैंने आपको कहा था कि अब हम topography स्टार्ट करने वाले हैं। तो topography में अब हम अपने अर्थ में पढ़ने वाले सारी चीज़ों के बारे में जानने वाले हैं। तो इसी के साथ हम शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हम थोड़ा सा जान लेते हैं कि हम लोगों ने एस्ट्रोनॉमी में क्या क्या पढ़ा था शॉर्ट्स में, ऐसे ही खाली नाम। ओके, एस्ट्रोनॉमी सर्दी हो गया है जम के, रुमाल रखे हैं बम के। एस्ट्रोनॉमी में पहले हम लोगों ने पढ़ लिया था बिग बैंग का सिद्धांत पढ़ लिया था हम लोगों ने, बिग बैंग पढ़ लिया था। और हम लोगों ने पढ़ लिया था गैलेक्सी, बिग बैंग में कैसे ब्लास्ट होने के बाद हमारी गैलेक्सी बनी थी। गैलेक्सी बनने के बाद हम लोगों ने पढ़ लिया था तारामंडल, तारों के समूह को हम लोगों ने पढ़ जान लिया था ठीक से। और हम लोगों ने पढ़ लिया था फिर नक्षत्र के बारे में, तारामंडल में ही कैसे नक्षत्र होते हैं, कि सत्ताईस जो नक्षत्र थे उनके बारे में हम लोगों ने जान लिया था। फिर हम आगे पहुंच गए थे सौर मंडल में, सौर परिवार की ओर। और हम लोगों ने फिर उसके बाद देखा था सूर्य के बारे में, और हम लोगों ने जाना था फिर ग्रह उपग्रह के बारे में, और हम लोगों ने पढ़ लिया था उल्का गिरने पर उल्का पिंड, और आखिरी में हम लोगों ने धूमकेतु सारे के बारे में जान लिया था। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने एस्ट्रोनॉमी में पढ़ ली थी, जिसके अंदर से सारे क्वेश्चन जो हैं पूछे जाते हैं। इसके बाद जो है हम अब अर्थ में <coughs> topography स्टार्ट करने वाले हैं। ओके, तो आगे देखते हैं हम अब हम topography के बारे में। तो topography होता क्या है, इसे इंग्लिश हिंदी में हम कहते हैं स्थलाकृति। क्या कहते हैं? स्थलाकृति। अब कोई पूछ दे इसका डेफिनेशन की टोपोलॉजी क्या होता है या फिर स्थलाकृति कैसे कहते हैं, तो हिंदी में जो नाम दिया हुआ है इसी में इसका सारा डेफिनेशन जो है छुपा हुआ है। जैसे <clears throat> ये एक तरह की ऊबड़ खाबड़ आकृति बनाती है। कहाँ बनाती है? सिर में, पैर में नहीं, ये बनाती है भूइया में, भूमि में। जैसा कि इसका नाम देख सकते हैं आप, स्थल। स्थल मतलब होता है भूमि। तो ये स्थलों में जो है ऊबड़ खाबड़ आकार की आकृति बनाती है, जिसे हम कहते हैं स्थलाकृति। इसे ही हम कहते हैं topography. ठीक है, स्थल में बनने वाली ऊबड़ खाबड़ आकृति को ही हम topography कहते हैं। तो ये बनती कैसे हैं, इनके कौन कौन से जो है मेन रीजन्स हैं, मेन कारण कौन कौन से हैं, ठीक है, बनते कैसे हैं। तो इसका पहला रीज़न हो जाता है नदियों के द्वारा। कैसे बनते हैं इसका पूरा डेफिनेशन आपको मैं बताऊंगा आगे, नदियों के द्वारा कि क्या क्या करते हैं जिससे हम स्थलाकृति भूमि पर जो है बन जाती है। दूसरा किसके द्वारा बनता है? under water, भूमि के नीचे जो पानी है, जो धरती के नीचे बहते रहती हैं, उन, उनसे बनता है। कैसे बनता है वो भी आगे बताएंगे अच्छे से। under water और किसके द्वारा बनता है? सी वाटर, समुद्र के पानी के द्वारा। काट फूट के जो है ना लेगुन झील वगैरह बना देती हैं, बड़े बड़े झील बना देती हैं सी और समंदर। <clears throat> और किससे होता है तो ice, ठीक है, ice के द्वारा, बर्फ़ के द्वारा कैसे बनते हैं ये सभी चीज़ें आपको बताए जाएंगे आगे। बर्फ़ जम के वैली वगैरह बना लेते हैं। और आखिरी में जो होते हैं हवाओं के द्वारा, <clears throat> हवाओं के द्वारा बालू में, किसमें? बालुओं में। सब कुछ बताया जाएगा, कैसे बनते हैं, कहाँ बनते हैं, किस चीज़ में बनते हैं, ये सारा कुछ जो है डिफाइन किया जाएगा आगे, ठीक है। तो ये पांच सॉलिड रीज़न हैं जिनके द्वारा जो है हमारे स्थलाकृति का निर्माण होता है। तो पहले से स्टार्ट करते हैं नदियों के द्वारा river टोपोलॉजी। इसमें क्या क्या होता है ना, इसमें भी तीन सॉलिड रीज़न होते हैं जिसके कारण से जो है स्थलाकृति बनती है। इसमें क्या क्या सॉलिड रीज़न होते हैं? पहला तो होता है अपक्षय, ठीक है, क्या होता है? अपक्षय। दूसरा होता है क्या? <clears throat> अपरदन। ये सारे नामों को अच्छे से नोट्स कर लेंगे, ये सारे नाम एग्जाम में खासकर पूछे जाते हैं, एकदम मतलब ये सॉलिड नेम है। और तीसरा जो होता है निक्षेपण, क्या होता है? निक्षेपण। अब इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, इंग्लिश वाले भी देख लें, है ना। तो अपक्षय को कहते हैं वेदरिंग, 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 ठीक है। और अपरदन को क्या क्या कहा जाता है? इरोजन, इरोजन। और निक्षेपण को कहा जाता है डिपोजिशन, ठीक है, डिपोजिशन। ये तीन कारण होते हैं नदियों के द्वारा जिससे हम स्थलाकृति बनते हुए देख सकते हैं। अब क्या होता है अपक्षय में क्या होता है, देखा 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 जाए ठीक से। अपक्षय में क्या होता है, अपक्षय में आप एक डायलॉग याद रखिएगा सनी पाजी का, तोड़ दूंगा फोड़ दूंगा सबको पीछे छोड़ दूंगा, ठीक है। ये सनी पाजी का डायलॉग था। तो ये अपक्षय में यही होता है। नदियों में जब <clears throat> नदियाँ जब अपनी शुरुआती अवस्था में बहती हैं तो वो क्या करती हैं कि पहाड़ों से बहना शुरू होती हैं, ठीक है। पहाड़ों से जब वो बहना शुरू करती हैं तो उनमें जो है बहुत ही ज़्यादा स्पीड होता है, बहुत ज़्यादा गति होता है। और उस बहाव के साथ साथ वो क्या करती हैं कि अपने साथ साथ वो बड़े बड़े पत्थर है ना, चट्टाने, ये सब अपने साथ साथ उखाड़ कर लेते चले जाते हैं। तो वो चट्टाने क्या होती है ना, वो बड़े बड़े पत्थरें क्या होती है कि रास्ते में आने वाले चट्टानों से वो जो है टकराती जाती हैं, एकदम टक्कर मारते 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 टूटते फूटते हुए आगे बढ़ती हैं, जिसके कारण से ही अपक्षय होता है, ठीक है। पत्थरों का एक दूसरे में टकरा करके टूटना फूटना घिस जाना, ये अपक्षय के अंडर में आ, आते हैं, ठीक है। तो ये क्या कैसे हो सकता है अपक्षय, ये दो रीजन्स होता है। या याद रखिएगा जो मैं बोल रहा हूँ आप उसको सुन करके लिखा करके नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। मैं आपको बोल करके बता रहा हूँ। अपक्षय के अंदर अब कौन कौन से रीजन्स आ सकते हैं। पहला फिजिकल, ठीक है, <clears throat> फिजिकल, और दूसरा क्या, केमिकल, फिजिकल तो आप लोग समझ गए कैसे, <clears throat> फिजिकल आप लोग समझ गए होंगे कैसे कि शुरू में जैसे मैंने बताया कि जब नदियां बहती हैं तो अपने साथ जो है पत्थर वगैरह ले लेके आती हैं, है ना, टकराते हुए आती हैं, तो वो जो एक दूसरे में टकराव होता है, टूट फूट होता है, तो वो क्या होता है, वो फिजिकल होता है, भौतिक कारण से होता है, ठीक है। और दूसरा क्या हो जाता है, केमिकल। तो जो वर्षा में रेन वाटर होती है ना, जो सी <coughs> क्या होता है वो एसिड रेन वगैरह जो होती हैं, उसके कारण से जो है पत्थरों में जब वो एसिड रेन गिरते हैं तो उसके कारण से भी जो है अपक्षय होता है, घिस पत्थरें जो है टूटती फूटती हैं, इसे ही हम कहते हैं केमिकल रीज़न या फिर रासायनिक कारण, इसे हम कह सकते हैं, रासायनिक अपक्षय के नाम से हम इसे जानते हैं। <clears throat> अब इसके बाद क्या आता है, अपरदन, ठीक है। अपरदन में क्या होता है देखिएगा, अपरदन की अवस्था में नदी जो होती है वो थोड़ी सी धीमी पड़ने लगती है, जब वो ऊंचाई से गिरने के बाद मैदानी के इलाकों में बहने लगती है ना, तो यहाँ पर नदियों का बहाव जो है धीमा हो जाता है, तो यहाँ पर तोड़ फोड़ ज़्यादा नहीं होता है। यहाँ क्या होता है, पहले से जो चट्टानें जो है नीचे बिछी हुई होती हैं, ऊपर से आने वाली चट्टानें या पत्थरें जो है इनके ऊपर बहती चली जाती हैं पानियों के साथ, और इनके बीच में होता है रगड़, इनके बीच में होता है रगड़ होता है, घर्षण होता है, इसे ही हम कहते हैं अपरदन, ठीक है। पत्थरों का पत्थरों के बीच में होने वाले घर्षण को हम कहते हैं अपरदन, याद रखिएगा ठीक से, ठीक है। इसमें जो घिसाव होता है, रगड़ घिसाव, इसे ही हम कहते हैं अपरदन। अब अपक्षय और अपरदन में एक सवाल उठता है कि इन दोनों में सबसे ज़्यादा घातक या फिर सबसे ज़्यादा पावर किस में होगा, अपक्षय में होगा या अपरदन में होगा। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर आप लोगों को अपक्षय में फिजिकल और केमिकल दोनों रीज़न दिखाई पड़ रहे हैं। फिजिकल में तोड़ फोड़ मार काट सब कुछ हो रहा है, तो जाहिर सी बात है अपक्षय जो है ज़्यादा खतरनाक होगा, अपरदन में खाली घिसाव ही हो रहा है, तो ज़्यादा यहाँ जो है पावर यहाँ पर खतरनाक नहीं होगा। अब आ जाता है क्या, निक्षेपण। निक्षेपण में क्या होता है कि नदियाँ जो है ना एकदम ही ज़्यादा धीरे धीमे धीमी पड़ जाती हैं, इनका जो पावर जो होता है पूरा ख़त्म हो चुका होता है। ये एकदम मैदानी का लोग इलाकों में लिबर लिबर धीरे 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 जो है बहती चली जाती हैं। और इनमें ही क्या होता है कि ऊपर जो अपरदन हुआ था, अपरदन में जो घिसाव हुआ था, घिसाव के कारण जो है बालू वगैरह बने थे, ठीक है, बालू मिट्टियाँ ये सब बनी थी, उन्हीं बालुओं को मिट्टियों को ये धीरे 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 बहा करके निक्षेपण अपने साथ लेते लेते चले आता है। तो नदियों में जो आप बालू देखते हैं वो जो है निक्षेपण का ही कारण होता है, निक्षेपण के कारण से ही नदियों में बालू जो है वो इकट्ठा हो जाती हैं। अब इसको <clears throat> इन तीनों को जो आप अपने घर में भी समझ सकते हैं, ठीक है ना। इसको आप लोग सॉलिड रीजन घर में देखे होंगे कैसे होता है, जैसे किचन में आप लोगों ने माओ को देखा होगा सिलबट्टे में जो है <clears throat> मसाले कैसे पीसती हैं, तो ठीक है, ये हो गया सिलबट्टा और ये हो गया उसका पत्थर लोढ़ा, ठीक है। <clears throat> अपक्षय में क्या होता है, तोड़ना फोड़ना। जो बड़े मसाले जो होते हैं, लहसुन प्याज वगैरह, तो वो क्या सीधे सीधे नहीं पीसते हैं, तो क्या करते हैं लोहा से पहले कूट देते हैं उसको, ठीक है। तो, तो अपक्षय करके उसको क्या है तोड़ फोड़ देते हैं फिर, ठीक है। जब वो छोटा हो जाता है, जब वो टूट फूट जाते हैं, तो उसको छोटे होने के बाद उसे करते हैं अपरदन कर, अपरदन में उसको घिसते हैं, ठीक है। उन मसालों को क्या है आपस में घिसते हैं। घिसाव के बाद क्या होता है कि मसाले जब पीसते जाते हैं तो वो पीछे की ओर जाके कुछ उसका माल जो है मटेरियल इकट्ठा होने लगता है। जो वही क्या वो मटेरियल पीसा, वो मटेरियल क्या कहलाता है, निक्षेपण। क्या कहलाता है, निक्षेपण, ठीक है। ये तीनों, ये तीन जो है कारण स्थलाकृति बनाने के मेन थे। अब क्या होता है देखिएगा, ठीक है। ये तो हो गया तोड़ना फोड़ना और इकट्ठा करना। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि कब नदियाँ जो है या ज़्यादा स्पीड होती है, ज़्यादा खतरनाक होती हैं, कब कम होती हैं, ठीक है। यहाँ पर अब रिवर्स कोर्स के बारे में जानना जानते हैं, ठीक है। river कोर्स के बारे में, ठीक है। स्पेलिंग पे ध्यान बिल्कुल मत दीजिएगा, बहुत ज़्यादा गलत लिखता हूँ मैं, जो मैं बोल रहा हूँ आप वो सुनिए और अच्छे से समझिए। ये हो गया river कोर्स, नदी की अवस्था, ठीक है, नदी की अवस्था। तो किस स्थिति में सबसे ज़्यादा स्पीड होगी, कब कम होगी, कब बिल्कुल नहीं होगी, ये सारी ये अवस्थाओं को जानते हैं। तो पहला सबसे आ जाता है जो वो हो जाएगा <clears throat> अपर कोर्स, ठीक है, अपर कोर्स, फिर आ जाएगा मिडिल कोर्स, मिडिल कोर्स, और सबसे आखिरी में आ जाएगा लोअर कोर्स, ठीक है, लोअर कोर्स। अब क्या होगा तो होता है देखिए, अपर कोर्स में क्या होता है कि इस अवस्था में जो है नदियाँ जो हैं, मैं शुरू में ही आप लोगों को जैसे बताया, इस अवस्था में नदियाँ जो हैं पहाड़ों में ऊपर से नीचे की ओर गिरती हैं, ठीक है, ऊपर से नीचे की ओर गिरते हैं। ऊपर से नीचे की ओर गिरने के कारण इनकी जो स्पीड होती है बहुत ही ज़्यादा भयानक, बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है भैया। एकदम नहाते हुए समय आप जब सिर सिर पर पानी पानी डालते हैं तो सरसरा के जो है नीचे गिर जाता है तुरंत, है ना। और जो पैर का पानी है वो कब बहता है वो पता भी चलता है धीरे धीरे। वैसे यहाँ पर क्या होता है कि चट्टानों पर से एकदम ऊपर से जो है नदियाँ जो है पानी ये बहुत ज़्यादा स्पीड में गिरती हैं, ठीक है। ये अपने रास्ते में आने वाले किसी भी चीज़ को नहीं छोड़ती हैं उस अवस्था में, जो चट्टान हो कि कुछ भी हो, अगर जगह नहीं मिलता है, चाहे कोई चट्टान यहाँ खड़ा होता है तो उसको छेद करके आगे वो निकल जाएंगे, लेकिन यहाँ वो नहीं रुकने वाली होती हैं, ठीक है। ये अपर कोर्स होता है। यहाँ पर नदियों की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होते हैं। मिडिल कोर्स, मिडिल कोर्स में क्या होता है कि यहाँ पर <clears throat> धीरे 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 पावर जो है धीरे कम होने लगता है, ठीक है। यहीं पर जो है नदियाँ मैदानी अवस्था में आने लगती हैं, मैदानी इलाकों में आने लगती हैं, और जो है अपरदन का कारण भी जो है इन्हीं मिडिल कोर्स में ही होने लगता है, ठीक है। तो मैं इसी मिडिल मिडिल कोर्स में अपरदन का भी कारण कारण होता है और यहीं पर जो है निक्षेपण का भी कार्य जो है शुरू हो जाता है। और लोअर कोर्स में क्या होता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, लोअर कोर्स में एकदम नदियाँ धीरे सुप्त अवस्था, एकदम मतलब लेजी मरियल टाइप से धीरे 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 कोई बच्चा भी जाकर अगर बाँध बना दे वहाँ पर तो फिर जो है नदियाँ बहना बंद हो जाएगी, इतना ज़्यादा धीरे धीरे हो जाता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा अगर स्पीड बोल दे तो ये कहाँ जाएगा, <clears throat> अपर कोर्स में, और सबसे ज़्यादा अगर लोअर बोल दिया जाए तो ये लोअर कोर्स में हो जाता है, ठीक है। इसी लोअर कोर्स में क्या होता है कि बने हुए बालू जो है वगैरह ये धीरे धीरे आगे बढ़ते चले जाते हैं और नदियों में बालू जो है वो इकट्ठे होते होते चले जाते हैं, बची हुई मिट्टियाँ जो है वो आगे बहते चली जाती हैं और उसी से जो है आगे डेल्टा का निर्माण हो जाता है, ठीक है। अब पानी नदियाँ निकलती कहाँ से हैं, ठीक है, तो हिंदी में उसे कहा, कहा जाता है मुख, ठीक है, मुख, ओरिजन, ओरिजन, माउथ, ठीक है। नदियाँ कैसे ऊपर से निकलती हैं, ठीक है, तो ये पहाड़ों में पहले जो है मुख बनाती हैं, ओरिजन, माउथ इसे कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, पहाड़ों के बीच से जब नदियाँ निकलती हैं ना, पहाड़ों के बीच से नदियाँ जब निकलती हैं, अपर कोर्स में होते हुए, अपर कोर्स से जब पहाड़ों के ये हो गए पहाड़, अब इनके बीच से जो है नदियाँ निकल रही हैं ऊपर से स्पीड से, है ना, तो एक ही बार जो ऊपर नहीं चढ़ जाती हैं। होता है क्या है, यहाँ से नदियाँ जो है निकल रही है भैया डिबर डिबर एकदम जो है धीरे मस्त एकदम अपने स्पीड में एकदम जो है शान से निकल रही हैं, ठीक है। ये तो ये हो जाएगी पहाड़ की चोटी, ये दिख रहा है साफ साफ ऊपरी भाग पहाड़ की चोटी, और यहाँ से जो है नदियाँ निकल रही हैं। तो यहाँ पर जो है ना नदियाँ निकलने के कारण भिन्न भिन्न आकार की आकृति बना लेते हैं। जैसे पहला आकृति आप लोगों को यहाँ पर दिख जा रहा होगा, ये हो जाएगा वी शेप, यहाँ पर दिख रहा है ना वी शेप। तो यहीं पर क्या बनाते हैं, वी शेप की आकृति बना लेती है। पहले तो वी शेप की आकृति बना लेती है नदी। यहाँ पर स्पष्ट दिखाई पड़ रहा है कि यहाँ से नदियाँ निकल रही हैं और ये वाला भाग जो है वी शेप की तरह ये दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। तो माउथ से निकलने के दौरान जो है, ओरिजिन से निकलने के दौरान नदियाँ पहले तो है वी शेप की नली बना लेती हैं, ठीक है, वी शेप की नली बना लेती हैं। अब क्या होता है कि इस वी शेप में, ये जो वी शेप है, ठीक है, ये वी शेप की आकृति बन गई। यहाँ पे वी शेप की आकृति में जब पानी जब भरता जाता है ना, पानी में जब यहाँ इसमें जब पानी भरता जाता है नीचे, इसमें जो है पानी भरता जाता है और नीचे की ओर जा कर के ये इकट्ठा होता, होता जाता है, ठीक है, ये इकट्ठा होता होता जाता है। तो इसे हम क्या कहते हैं, यहाँ पर जो पानी इकट्ठा होता होता चला जाता है इसे हम कहते हैं गार्ज। ये कहलाता है क्या फिर गार्ज, हिंदी और इंग्लिश दोनों में इसे हम कहते हैं गार्ज।
इसे हम कहते हैं फिर क्या, गार्ज कहते हैं, ठीक है। तो गार्ज जब बनने के कारण होता क्या है कि नीचे की ओर जो है ना पानी ज़्यादा इकट्ठा होने लगती है और ऊपर के कारण ऊपर में जो है पानी कम, तो जहाँ पर ज़्यादा पानी का इकट्ठा होगा वहीं पर ना ज़्यादा मार काट होगा, वहीं पर ज़्यादा काट छाँट होगा। तो यहाँ पर क्या होता है, पानी ज़्यादा इकट्ठा होने के कारण यहाँ काट छाँट ज़्यादा होने लगता है, यहाँ की मिट्टियों को जो है पानी ज़्यादा ज़्यादा काटने लगते हैं, जैसे कि ज़्यादा काटने लगते हैं। तो जो ये वी शेप होता है ये कटते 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 थोड़ा सा जो इधर फैलता चला जाता है, ये इधर की ओर फैलता चला जाता है। फैलते फैलते एक वक्त ऐसा आता है कि ये जो वी होता है, होता है यहाँ की सारी मिट्टियाँ कट करके ये इस ओर आ जाती हैं, ठीक है। तो इसका कारण, इसका आकार हो जाता है फिर ऐसा हो जाता है, ये वी जो है ऐसा हो जाता है। ये मतलब समझिए यहाँ पर जो मिट्टियाँ थी वो कट कट करके ख़त्म हो जा रही हैं, तो ये जो है यहाँ का भाग सीधा हो जाता है, यहाँ का सारा भाग खत्म हो जाने के कारण ये भाग सीधा हो जाता है, ठीक है। जिसके कारण से यहाँ पर बन जाती है आई आकार की वैली, ठीक है, आई आकार की शेप बन जाती है, यहाँ पे आई आकार की शेप बन जाती है, ठीक है। ये गार्ज में कटाव होने के कारण बनता है। तो लोकल बोलचाल की भाषा में इसे हम आई आकार की वैली या आई का आई शेप को तो कह जाते हैं, लेकिन इसे जो है लॉजिकल या जो फिर इसे नाम दिए दिया गया है इसे कहते हैं कैनियन। क्या कहते हैं? कैनियन कहा जाता है, कैनियन, ठीक है। जो आई आकार की वैली होती है इसे कहा जाता है कैनियन। सबसे बड़ा कैनियन ये आज कौन है? तो वो है grand canyon, ठीक है। कहाँ है पूछता है तो कैलिफोर्निया में है। और कौन सी नदी उसने बनाया है तो कोलोराडो नदी, ठीक है। कोलोराडो नदी है जो कैलिफोर्निया में है, जो सबसे बड़ा आज की डेट में grand canyon है। तो गार्ज, गार्ज के एग्जांपल अगर पूछ दे तो गार्ज कौन कौन से हैं तो सिंधु, ठीक है, सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र, ये जो है गार्ज के एग्जाम्पल हैं कुछ, है ना। इसके बारे में भी आगे हम डिटेल से जानने वाले हैं गार्ज क्या, क्या कैसे कैसे बनते हैं ये सारी नदियाँ जो हैं। फिलहाल ये तो एग्जाम्पल है, इसके बारे में जान लीजिए जो पूछा जाता है, ठीक है। ये गार्ज के एग्जाम्पल है। और आई आकार की वैली जो बोलचाल की भाषा में बोल दी जाती है उसे साइंटिफिक नेम जो है कैनियन कहा जाता है, ठीक है। जो है आज सबसे बड़ा है जो grand canyon है, <clears throat> grand canyon. और ये कहाँ है? कैलिफोर्निया में, ठीक है, कैलिफोर्निया में है। और किस न, कौन सी नदी है तो ये है कोलोराडो नदी, ठीक है, कोलोराडो नदी grand canyon कैलिफोर्निया में है और कोलोराडो, कोलोराडो में है, ठीक है। तो आज के लिए हम topography में नदियों द्वारा बनने वाले इन आकृतियों को इतना ही समझते हैं। कुछ इंट्रो टाइप से ये आज का चैप्टर रहा, ये टॉपिक रहा है। तो आने वाली वीडियोस में हम और अच्छे से जान, जानने वाले हैं टोपोलॉजी, <clears throat> सारी सी वाटर, ice वाटर, हवाओं के द्वारा ये सारी चीज़ें हम जानने वाले हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को कुछ समझ ना आ रहा होगा या फिर आपके मन में कोई सवाल उठ रहा है तो फिर मैंने कमेंट बॉक्स बनवा दिया है यूट्यूब से कि वहाँ पर आप अपना क्वेश्चन छोड़ सकते हैं, बिल्कुल उसके बारे में डिस्क्राइब किया जाएगा, ठीक है। तब तक के लिए इतना ही, <clears throat> इजाज़त लेते हैं आपसे, थैंक यू, तब तक के लिए जय हिंद।